आखिर क्या हो रहा है?
मजेदार बात है राजीव जी, मध्य प्रदेश में आजकल जन आशीर्वाद यात्राएं चल रही हैं। ये जन आशीर्वाद यात्राएं जनता का आशीर्वाद लेने के लिए है या उनको आशीर्वाद देने के लिए है, ये अभी तक समझ में नहीं आया, क्योंकि जितने बड़े बड़े रथों पे ये यात्रा निकल रही है, जो दो सौ तीस में से दो सौ ग्यारह विधानसभा सीटें कवर करेगी, तो बीजेपी को लगता है कि इस, इस तरह की यात्राओं से लोगों को भरमा लेंगे, लोग प्रभावित हो जाएंगे और बीजेपी को वोट देंगे, लेकिन ऐसा नहीं है। खुद कांग्रेस के लोग इसका मजाक उड़ा रहे हैं, बीजेपी के लोग भी मजाक उड़ा रहे हैं। कांग्रेस के कांतिलाल भूरिया ने कहा कि उमा भारती बहुत अच्छी नेता हैं, बड़ी नेता है, लेकिन उनकी जो उपेक्षा हो रही है वो ठीक नहीं है, वो हमेशा सच बोलती है। तो कांग्रेस का नेता अगर उमा भारती की तारीफ कर रहा तो ये बात सोचने लायक है। और ये बात उमा भारती ने कोई गलत तो बात कही नहीं। दिग्विजय सिंह के दस साल के शासन को उन्होंने अपने अकेले के बूते पर उखाड़ फेंका था, और न केवल उखाड़ा, उन्होंने सरकार को तीन चौथाई सीटें जीती थी, उसके बाद उतनी सीटें कभी भी मध्य प्रदेश में बीजेपी को नहीं मिली। तो उमा भारती की घोर उपेक्षा, और उपेक्षा कैसे कार्यक्रम में, यह भी बड़ी विचित्र बात है। राजीव जी, पिछले कुछ दिनों से मध्य प्रदेश में कोई भी दिन ऐसा नहीं जाता जब बीजेपी के नेता, पूर्व सांसद, पूर्व विधायक, विधायक, जिला पंचायत अध्यक्ष, कोई भी बड़ा नेता, जिले का दिग्गज नेता बीजेपी छोड़कर कांग्रेस में नहीं आता। लगातार बीजेपी के नेता कांग्रेस में चले जा रहे हैं, और सबसे ज्यादा नेता जो लोग जा रहे हैं वो है महाराज बीजेपी के। नाराज बीजेपी के लोग तो अपनी जगह हैं ही, लेकिन जो महाराज बीजेपी के लोग हैं वो सीधे वापस कांग्रेस में जा रहे हैं, क्योंकि उन्हें जो उम्मीदें थी, उन्हें लगा था कि हम बीजेपी में जाएंगे तो हमारी इज्जत बढ़ेगी, हमारा धंधा चलेगा, हमारी प्रतिष्ठा होगी, वैसा हो नहीं रहा। तो लगातार निराश हैं। इंदौर के एक बड़े नेता भंवर सिंह शेखावत, वो भी चले गए। दीपक जोशी पूर्व मुख्यमंत्री और जनसंघ के संस्थापक थे, उनके पिता कैलाश जोशी, वो बीजेपी छोड़कर चले गए। खास करके चंबल और ग्वालियर क्षेत्र के बहुत सारे नेता, जो लगातार एक लंबी फहरिस्त है, कोई तीन दर्जन नेता हैं जो बीजेपी छोड़कर कांग्रेस में जा चुके हैं। कांग्रेस से भी बीजेपी में आए, पर वो दस बारह ही हैं। और सवाल ये कि बीजेपी में जो विद्रोह का डंका बज रहा है, लोगों को ये लगने लगा कि बीजेपी इस विधानसभा चुनाव में तो शायद ही जीते, और जिस तरह लाडली बहना का आ, मुद्दा उठा रहे हैं लोग, कह रहे हैं कि किस तरह से धोखाधड़ी कर रहे हैं, ये भी बात किसी से छुपी नहीं है। और कांग्रेस का मुद्दा उठाने की कोशिश की गई, ये बात भी छुपी नहीं। लेकिन जो कर्जा मध्य प्रदेश में शिवराज सिंह चौहान ने लिया है, उस कर्जे को चुकाने में मुझे लगता है कोई भी सरकार आ जाए, कांग्रेस की सरकार आई तो सबसे बड़ी चुनौती होगी कि उसको कैसे निपटेगी। अब जो बात आप कर रहे हैं, जो बात शकील जी कह रहे हैं और प्रशांत जी कह रहे हैं, दरअसल बीजेपी के पास जो कुछ भी है वो पिछले चुनाव में इतनी जबरदस्त सीटें लोकसभा में कि उसको मध्य प्रदेश या किसी भी राज्य में कोई उम्मीद करना, बीजेपी को उम्मीद नहीं कर सकती। अब बीजेपी को नीचे ही जाना है, ये बात तय है। अब गुजरात की छब्बीस में से छब्बीस, हरियाणा की सभी, झारखंड की सभी, राजस्थान, हिमाचल, उत्तराखंड इनकी सभी, यूपी की चौसठ, बिहार की उनचालीस, मध्य प्रदेश की अट्ठाईस, छत्तीसगढ़ की दस, इतनी सीटें कैसे मिलेगी? बीजेपी को पता है कि दो हज़ार चौबीस के चुनाव में उसे नीचे ही जाना है। और बीजेपी जो कोशिश कर रही है मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, राजस्थान, तेलंगाना में, उसकी कोशिश ये है कि अगर यहाँ सरकार बनी रही तो शायद लोकसभा की सीटों में उसकी इज्जत थोड़ी बची रहेगी। और जिस तरह से कांग्रेस ने और इंडिया गठबंधन ने जो जो योजना बनाई, रणनीति बनाई, उससे बीजेपी बहुत खौफ खाई हुई है, ऐसा मुझे लगता है। क्योंकि ये थोपा नहीं गया कि राहुल गांधी ही होंगे, कोई चीज थोपी नहीं गई है इंडिया अलायंस में। इतने डेमोक्रेटिक तरह तरीके से चीजें सामने आ रही है कि बीजेपी में इस चीज की कल्पना, बीजेपी या एनडीए में इसकी कल्पना भी नहीं की जा सकती। आप जानते हैं दो हज़ार उन्नीस के बाद एनडीए तो कुछ है ही नहीं, एनडीए बीजेपी और बीजेपी ही है और बहुत चंगू मंगू टाइप कुछ एक दल है, तो उनकी कोई स्थिति नहीं। तो मध्य प्रदेश में पूरी स्थिति जो है बीजेपी इवेंट पर इवेंट, इवेंट पर इवेंट, इवेंट पर इवेंट करती जा रही है और ये इवेंट तो तीन हफ्ते तक चलने वाले हैं। तो बीजेपी को लगता है रथ यात्राएं, जनसंपर्क यात्राएं, जन आशीर्वाद यात्राएं, इसी के भरोसे है। जनता के मुद्दे उठाने में वो नाकाम रही है और लगता है कि बीजेपी इस खौफ में है कि जिस तरह से इंडिया अलायंस आगे आ रहा है, इससे उनका अंजाम क्या होगा। मध्य प्रदेश में अमित शाह डेरा डाले हुए हैं, नड्डा जी आ रहे हैं, नरेंद्र मोदी भी लगातार मध्य प्रदेश के दौरे बनाने वाले हैं, किसी न किसी बहाने आते जाएंगे और सरकारी सत्ता का, सरकारी प्रभाव का पूरा उपयोग करेंगे ताकि विधानसभा चुनाव में मतदाता प्रभावित हो। राजीव
ये माना जाए। डॉक्टर प्रकाश हिंदुस्तानी,
जी हाँ, चुनाव आयोग चुनाव आयोग का एक दल मध्य प्रदेश के दौरे पे तीन दिन रहेगा। आज उसका पहला दिन है। चार पांच छह तारीख तक ये यहाँ है और सात तारीख को भारत जोड़ो यात्रा की सालगिरह है। बहुत जल्दी ही राज्यों में चुनाव की घोषणा हो जाएगी, तैयारियों का जायजा लिया जा रहा है। लेकिन आप एक विचित्र बात यह देखिए कि जितनी तैयारी चुनाव आयोग की है उससे ज्यादा तेजी से सरकार के मंत्री मध्य प्रदेश में दौरे कर रहे हैं और रोज नई नई घोषणाएं कर रहे हैं। उन्हें पता है कि चुनाव आयोग जल्द ही ये घोषणा करने वाला कि मध्य प्रदेश में चुनाव है। जो तीन लोग मंत्री बनाए गए हैं, जो अभी मंत्री बनाए हैं पिछले हफ्ते, वे किस लिए बनाए ये भी सवाल है कि चुनाव होने वाला हो दो महीने के भीतर और तीन लोगों को मंत्री बना दिया जाए, जाति समीकरण उठाने की बात हो, हर वर्ग को और हर एरिया को नेतृत्व देने की बात हो, तो किस तरह से ये सरकार चुनावी प्रचार के लिए सरकार के पैसे का उपयोग कर रही है। एक और बात देखी गई कि भोपाल में आजकल जो कार्यक्रम होते हैं वे पुराने विधानसभा भवन में होते हैं और वो विधानसभा भवन एक म्यूजियम में तब्दील कर दिया गया। वहां बीजेपी के जितने कार्यक्रम होते हैं सारे कार्यक्रमों में तमाम अधिकारी मौजूद होते हैं, तमाम मीडिया के लोग मौजूद होते हैं, उनको खिलाया पिलाया जाता है, उनका लंच होता है, उनका नाश्ता होता है और वो सारा खर्चा कौन देता है? जाहिर है सरकारी खर्चे से होता है। तो सारा चुनाव प्रचार बीजेपी कर रही है सरकार के पैसे से, और उसे पता है कि चुनाव के बाद तो हमें रहना नहीं है, इसलिए घोषणाएं किए जाओ और हर चीज के इवेंट कर करके बीजेपी के कार्यकर्ताओं को धनवान बनाते जाओ, क्योंकि आखिर चुनाव लड़ने के लिए उन्हें पैसा चाहिए चाहिए। तो जिस तरह का अश्लील काम मध्य प्रदेश में हो रहा है, मतलब अश्लील ही कहना चाहिए कि बहुत ही अश्लील और विभत्स काम हो रहा है चुनाव के नाम पर, विज्ञापनों के नाम पर, लोगों के नाम पर। कुपोषण के खिलाफ कोई अभियान नहीं है, स्कूलों में शिक्षकों की नियुक्ति नहीं हो रही है, पटवारी जो लोग चुने गए उन, उन्होंने जब आंदोलन किया कि हमें नियुक्ति पत्र दो तो उन्हें पुलिस ने लातों से पीटा और अखबारों में तस्वीरें छपी है। लेकिन हमारे मुख्यमंत्री कहते हैं कि मध्य प्रदेश सबसे अच्छा शहर, अच्छा राज्य है देश में। मध्य प्रदेश की सड़कें वाहियात है, लेकिन हमारे मुख्यमंत्री कहते हैं कि भारत, इंदौर की सड़कें, मध्य प्रदेश की सड़कें अमेरिका की सड़कों से अच्छी है। तो ये पता नहीं कैसी सड़कें देखते हैं, कैसी जनता को देखते हैं, कैसे लोगों को नौकरियां देते हैं, शिक्षा का स्तर कैसे उठाते हैं। लाडली बहनों से राखी बंधवाने के नाम पर करोड़ों रुपए के इवेंट और करोड़ों रुपए का विज्ञापन पर खर्च करते हैं, लेकिन उन्हें लोगों की चिंता नहीं है। उन्हें एक ही लक्ष्य, किसी भी तरह किसी भी तरह येन केन प्रकारेण सरकार बना लें, क्योंकि दो हज़ार चौबीस में जो होगा, हर बार तो उन्नीस उनतीस में से अट्ठाईस सीटें आएगी नहीं बीजेपी को। अब बीजेपी को कम सीटें ही आनी है, अब सीटें बढ़ाने का तो कारण है ही नहीं। और कि भाई उनतीस में से अट्ठाईस ले आए तो तीस तो ला नहीं सकते, अब वो बीस होगी, पंद्रह होगी, अठारह होगी। ये बात बीजेपी को समझ में आई। और बीजेपी की जो भी सत्ता है वो इन्हीं राज्यों से है, मध्य प्रदेश, गुजरात, राजस्थान, उत्तर प्रदेश, बिहार, इन राज्यों के भरोसे बीजेपी की सरकार है और यहाँ पर उनका उनकी उनकी दीवार धसक रही है, ये बात वो अच्छी तरह जानते हैं। और जब दीवार धसकेगी, नींव खिसकेगी, तो छत भी ढहेगी और छत पे लगे पोस्टर भी ढहेंगे और वास्तव में असली नज़ारा लोगों को दिखेगा कि वास्तव में क्या हाल है मध्य प्रदेश के, क्या हाल है यहाँ की जनता के। राजीव जी।
बिल्कुल सही कह रहे हैं आप। मध्य प्रदेश में ऐसे भी जो पिछली बार जो हालत थी।